नमस्कार सभी को, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं कि CTET के एग्जाम में हम क्यों फेल हो जाते हैं और हम किस तरीके से CTET के एग्जाम को Clear कर सकते हैं पहले ही Attempt में। ऐसा देखा जाता है कि CTET का जो एग्जाम है बहुत सारे बच्चों को बहुत कठिन लगता है, लेकिन CTET जो है चूंकि सारी जगह अप्लाई होता है तो ये आपको पास करना ही चाहिए क्योंकि ये सबसे निकट है। यदि आप टीचर बनने की होड़ में है तो सबसे पहला एग्जाम ही यही आता है। ये अगर आपने Clear नहीं किया, आप कोई भी दुनिया जहां के जितने भी एग्जाम हो टीचर से रिलेटेड, आप उसको Clear नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऐसा भी जाना जाता है। हो सकता है बहुत सारे बच्चों के लिए कठिन हो, लेकिन बहुत सारे बच्चों के लिए ईजी एग्जाम भी होता है। वो कैसे होता है, वो सिर्फ टेक्निकों का खेल है और कुछ भी नहीं। तो आज वही मैं टेक्निक बताने जा रही हूँ, वही मैं टिप्स बताने जा रही हूँ जो हो सकता है शायद आपने कभी बहुत ही रेयर टू रेयर सुनी हो, या हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने नहीं भी सुनी हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर मैं आपसे कहूं कि क्या पढ़े, सबसे पहली बात आती है हमारे दिमाग में, वो क्या है, वो है हमारी क्या पढ़े, कौन सा टॉपिक पढ़े जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से हम एग्जाम को Clear कर सकते हैं। तो एक चीज से मैं आपको बात बताना चाहूंगी, जैसे मान लो अगर मैं आपको कोई एक बैग दूं, कोई एक बस्ता सा दूं और मैं कहूं कि वो सारी चीजें आप इकट्ठा कर लो जो आप अपने साथ लेके जाना चाहते हो, वो सारी चीजें इकट्ठा कर लो, इसके बाद आपको ये दोबारा से चीजें नहीं मिलने वाली है। तो आप क्या करोगे, आप जूते चप्पल सारी चीजें जो है, सारी चीजें आप यहाँ पर इकट्ठा करोगे, खाने की चीजें जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो, आप वही चीजें इकट्ठी करोगे ना। तो इसका मतलब क्या है कि हमारे अंदर कुछ लिमिटेड मेंटल एबिलिटी होती है, मतलब मेंटल कैपेसिटी होती है, मतलब हम सारी इंफॉर्मेशन को नहीं जुटा सकते। तो अब हमें करना क्या है, हमें सिर्फ और सिर्फ उन चीजों पर ध्यान देना है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके सिलेबस में आती है। इंपॉर्टेंट चीजें क्या होंगी जो आपके सिलेबस में है, सिलेबस से बाहर कोई भी चीज नहीं है, ध्यान रखिएगा, कोई भी ऐसी चीज आपको नहीं पढ़नी है जो सिलेबस के बाहर हो। तो क्या पढ़ना है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेबस को पढ़ना है। सिलेबस के अनुसार आपको थियोरी को पढ़ना है। बिना थियोरी के प्रश्न लगाओगे तो ढेर हो जाओगे, ध्यान रखना। बिना थियोरी के मतलब ये तो ये बात हो गई, जैसे मान लो कि आप बिना तैयारी के जो है वाहन चला रहे हो या बिना तैयारी के आप पेपर देने बैठ गए हो, तो अंजाम क्या मिलेगा, है ना, अंजाम क्या मिलेगा, निराश निराशा ही आपको मिलेगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट रूल है क्या पढ़े, सिलेबस पढ़े और थियोरी को जरूर पढ़े, बिना थियोरी के काम नहीं चलेगा। फिर ये बात आती है कैसे पढ़े, सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कैसे पढ़े, मतलब किस तरी, क्या तरीका होना चाहिए, टाइम टेबल बनाना चाहिए, क्या बनाना चाहिए। मैं कहती हूँ कुछ भी नहीं बनाना है आपको, कुछ भी नहीं बनाना है, तो सिर्फ एक चीज बनानी है, वो क्या है, वो है तुम्हारी डेडलाइन। कभी आपने देखा होगा कि पेपर के अंतिम दिनों में, मान लो कि पेपर होने वाला है, उससे एक दिन पहले, दो दिन पहले हम बहुत तेजी से पढ़ते हैं और तेजी से भी पढ़ते हैं और एक्यूरेसी से भी पढ़ते हैं, मतलब चीजें याद भी रहती हैं। तो वो अगर डेडलाइन अगर हम आज बना ले तो फिर फायदा ही ना हो जाए। तो इसलिए एक डेडलाइन टेक्निक जो है मेंटेन करें।
और उस डेडलाइन टेक्निक के लिए एक और टेक्निक आती है, इसको अगर हमें चलाना है ना तो इसके लिए एक और टेक्निक आती है, वो है अलार्म टेक्निक। ये नई टेक्निक है, ये ईजाद की है। अलार्म टेक्निक का मतलब क्या है, मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे जो है वो डिस्ट्रैक्टेड हो जाते हैं। भैया आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, होंगे भी। जैसे मान लो ये टंकी है, ठीक है, ये टंकी है और मान लो कि इसमें बहुत सारे छेद हैं। अब टंकी में से जो छेद हैं वो उसमें से पानी निकलेगा ही निकलेगा, जाहिर सी बात है, यानी कि डिस्ट्रैक्शन तो होगी होगी। तो ये टंकी क्या है, आपका दिमाग ही है, और डिस्ट्रैक्शन होगी तो दिमाग बाहर जाएगा, ठीक है, दूसरी चीजों में लगेगा। तो उसके लिए क्या है, अलार्म सेट कर लो। जैसे मान लो बहुत ज्यादा होते हो तो एक एक घंटे का अलार्म सेट कर लो। शुरुआती दिनों में ऐसे करो, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, फिर अपने आप ही दिमाग में एक अलार्म जो है बायोलॉजिकली फिट हो जाएगा कि हमें पढ़ना ही पढ़ना है, फिर डिस्ट्रैक्ट, डिस्ट्रैक्शन होने का नाम ही नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है अलार्म को सेट कर लो। चाहे तो आप भौतिकी रूप से कर सको, चाहे आप मानसिक रूप से कर सको, वो डिपेंड करता है कि आपकी क्षमता क्या है। तो डेडलाइन मेंटेन करना बहुत जरूरी है कि हमें इस, इस सिलेबस को कितने दिनों में कंप्लीट करना है। जैसे मान लो आपने एक विकास का टॉपिक लिया, दो दिन में हमें कंप्लीट करना है, रियलिस्टिक होनी चाहिए, ध्यान रखना रियलिस्टिक, मतलब ऐसे नहीं कि बहुत सारा सिलेबस है दो दिन में खत्म करना है, हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। अभी समय है तो विकास का एक टॉपिक लिया, दो दिन में कंप्लीट करना है, तो उसको उस हिसाब से जो है वो करें। फिर दूसरी बात यह है कि याद कैसे रखें। अब याद कैसे रखें, मैंने एक अपने दोस्त को देखा था, बहुत ही शानदार प्रदर्शन था, मतलब वो हमेशा से क्या करती थी कि वो हमेशा से चीजों को, बहुत सारी चीजों को बहुत आराम से याद कर लेती थी। मुझे ऐसा लगता था कि तेरे को सारी चीजें क्यों याद है। तो जब मैंने उससे पूछा था तो वो उसने एक ही उत्तर दिया, भाई मैं कैसे याद करती हूँ, हर एक चीज का विजुअलाइजेशन कर लेती हूँ। क्या कर लेती हूँ, विजुअलाइजेशन। तो ध्यान रखना, विजुअलाइजेशन सबसे सबसे बेस्ट टेक्निक है। यदि आपने विजुअलाइजेशन को कर लिया, विजुअलाइजेशन का मतलब ये है कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक अगर आप पढ़ रहे हैं, बच्चों से रिलेटेड ही होता है, तो बच्चों को विजुअलाइज करके सुनो या देखो, उसको अंडरस्टैंड करो, बच्चे को कोर्स सेंटर में लेके करो, तो विजुअलाइज करना है। कोई भी टॉपिक हो, बच्चे का मूल्यांकन कैसे हो, तो वो स्थिति, वो परिस्थिति जो है अपने दिमाग में बसा लो। मान लो कि बच्चा स्कूल में है, पढ़ रहा होगा, या फिर टीचर मूल्यांकन कर रही है तो कैसे कर रही होगी, कैसे क्वेश्चन पूछ रही होगी, ये सारी चीजें। तो मूल्यांकन जो है, मतलब विजुअलाइजेशन जो है, बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है। दूसरी टेक्निक ये है, ऐसा माना जाता है जब हम दूसरों को पढ़ाते हैं, जैसे मान लो कि जब खुद पढ़ते हैं तो उतना नहीं समझ में आता, जब हम दूसरों को पढ़ाते हैं, पढ़ना तो पड़ेगा ही, तो ध्यान रख-, रखना। तो आपको क्या करना है, आपको दूसरों को पढ़ाना है। नहीं जब चीजें याद रहती दूसरों को पढ़ाओ, अपने दोस्तों को पढ़ाओ जो CTET के भागीदार हैं, जो CTET के ही अभ्यर्थी हैं, उनको पढ़ाइए, ताकि चीजें हमारे दिमाग में बसी रहे, ठीक है। अपना फायदा देखना है यहाँ पर। फिर दूसरी बात आती है कि आपने सुना होगा एटी बाई टी रूल, ये मैंने पहले भी कहा था।
ये मैं अंतिम दिनों में बताती हूँ बेसिकली। अंतिम दिन मतलब जैसे मान लो परीक्षा के अंतिम दिन, जैसे मान लो कि लास्ट टाइम है तो हमें क्या पढ़ना चाहिए, हमें हंड्रेड परसेंट हम चीज़ें दिमाग में नहीं रख सकते हैं, तो हम क्या करते हैं ट्वेंटी परसेंट ही हम करते हैं। अब वो ट्वेंटी परसेंट कैसे पता चलता है, मतलब जो जो मेन मेन चीज़ें होती है उसको ही दिमाग में रखते हैं। वो ट्वेंटी परसेंट पता चलता है हमारे पी वाई क्यूज, यानी कि जो पिछले साल के पेपर्स आए हुए हैं उसी से तो पता चलेगा। तो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट अगर आप अभी से सोचो, अभी से ऐसा करने लग जाओ, लेकिन उसके लिए बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए, थियोरी पता होनी चाहिए। थियोरी नहीं पता तो कुछ भी नहीं पता। तो थियोरी के बाद ही पी वाई क्यूज यानी कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं, रिपीटेड पैटर्न है, एक तरीके का पैटर्न बना हुआ है, ऐसे ही आते हैं, तो उनका अभ्यास ज्यादा किया जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर एक अंत में आता है कि कब पढ़े, है ना। इतनी सारी बातें सुन ली, सब कुछ हो गया, अब पढ़ना है तो कब पढ़े, कैसे पढ़े, कब पढ़े, मतलब कब पढ़े जो है ये बहुत ही मायने रखता है। बहुत ही मतलब ये होता है कि आज नहीं कल से पढ़ लेते हैं, कल नहीं परसों से पढ़ लेते हैं। तो संत कबीर दास का तो आपने सुना ही होगा, एक पंक्ति बहुत ही बढ़िया है जो हमें लागू करनी चाहिए, लेकिन इसमें एक बात मैं बताऊंगी बहुत महत्वपूर्ण है। आपने सुनी होगी, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होगी भंवरी करेगा कब। मैं ये सुना होगा, लेकिन ये जो प्रलय है, ये प्रलय है समय की बर्बादी की। ये जो प्रलय है, प्रलय मतलब ये नहीं कि आ, हम करते जाएं करते जाएं और कुछ हो नहीं रहा। प्रलय है कि हम करने के बाद भी, करने के बाद भी हम भूल जा रहे हैं। तो ध्यान रखना, जितना जल्द से जल्द हो, अभी आपके पास समय है, यदि हम CTET की बात कर रहे हैं तो अभी हमारे पास बहुत लंबा चौड़ा समय है। मतलब एग्जाम होगा आपका दिसंबर के अंत में या फिर जनवरी के पहले सप्ताह में, तो आपके पास कुल मिला के कम से कम तीन से चार महीने हैं। तीन से चार महीनों में बहुत अच्छी सी, बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाई हो सकती है यदि आप चाहें तो। इन छोटी छोटी चीजों को अगर आप फॉलो करने लग जाएं तो ये गारंटी है, ये पक्की बात है कि आपका CTET का एग्जाम Clear होगा ही होगा। ये मैं दावे के साथ कह सकती हूँ। बस इसको फॉलो करना आपका काम है, मेरा काम तो है आपको एक पथ प्रदर्शक के रूप में लेके जाना। और इन सारी चीजों के ऊपर जो है मैं बताती जाऊंगी, भाई पढ़ लो पढ़ लो और CTET की तैयारी बहुत अच्छे से करो, क्योंकि ये बेसिक एग्जाम है, इसके बाद ही अन्य एग्जाम आते हैं। ठीक है जी, तो सभी को नमस्कार, एक बार फिर से धन्यवाद।